हलो गाइस गुड मॉनिंग वेलकम टू मैं न्यू व्लॉग और अभी बज़ रहे हैं सुबह के साड़े चार और हम लोग जा रहे हैं कहीं पर किसी लोकेशन पर तो आप व्लॉग में लास्त तक बने रहो और मैं आपको सारी डीटेल्स देती रहूंगी यह देखो वाइट वाली गाड़ी हमारी लग गई है तूरिस्ट वाली और यह देखो सुबह सुबह चार बज़े कितना अच्छा मौसम होता है कितना अच्छा लग रहा है थंडा थंडा लग रहा है बहुत और इतना अच्छा व्यू भी देखने के लिए मिल रहा है इतने स हम अपने स्पोर्ट पे पॉच गए गाइस तो चलो दिखाती हो यह देखो गोड़ा अब लग रहा है कि हम राजस्थान में यहां जा रहे हैं हम इसको हल्दी घाटी का म्यूजियम बोलते हैं जो कि अभी भी हिस्ट्री में अवेलेबल है यह देखो यहां पर टिकेट काउंटर है हमको पहले टिकेट लेनी है और यह हमने प्रावेश कर लिया है यहां पर यह देखो गाइस यह देखो शिवजी शिवजी दिख रहे है आपको और ममी ने पोज ले लिया फोटो लेने के लिए यह देखो यहां पर भी इतनी बड़ी लाइन लगी हुए अंदर जाने के लिए यह देखो लाइन कितनी बड़ी है हल्दी गाटी का जो युद्ध हुआ था ना उसमें यह जो गोड़ा था यह चेतन गोड़ा और यह माहराना प्रताप का गोड़ा था यह जिसने मतलब बहुत सारी उसको जंग लड़ने में बहुत जादा उसका साथ दिया और इसी पे वह मतलब हमेशा अपनी जंग लड़ने के लिए जाते थे और यह हम लाइन से अंदर आ गए हैं और यहां पे उनके जमाने की यह जो पुरानी पुरानी चीजे है न वो दिखाई गई है तस्वीरों में और यहां पे कुछ-कुछ चीजे भी रखी है मतलब यह एक म्यूजियम भी है तो यहां पे बहुत सारी चीजे रखी हुई है जो उनके टाइम की थी बहुत पुरानी इंशें टाइम की तो यह आप देख सकते हैं और यह स्टोरीज के फॉर्म में उन्होंने आप एक्स्पेइन भी किया हुआ है तो यह देख लीजिए आप कितने अच्छे हैं और भीड भी है काफी मतलब अंदर पे वो काउंट करके ही कुछ-कुछ लोगों को लेके जाते हैं सीट के अकॉर्डिंग तो यह पुराने वाले यहां पर सब कुछ उनकी जंग लड़ने के टाइम पर जो उनको काम आदे थी वो सब चीजे है तलवार और बाकी सब और यह देखो ऐसी पेंटिंग्स वगेरा बनी हुई है सब कुछ है बहुत सुन्दर है देखने में उसके अब बाद में फिर हमको एक अंदल बड़े वाले थेटर में लेके गए थे हो जहां पर वहां पर एक प्रॉपर मूवी चल रही थी तो वहां पर भी मैं आपको लेके चलती हूं और यह देखो इतनी बड़ी पकड़ी है लेकिन मुझे नहीं पता किस की है यह इतनी बड़ अब अब यह देखा है और यह देखो हम लोग अंदर थेटर में आगे जहां पर एक्च्वल मूवी चल रही थी उनकी जहां पर उनके जंग के बारे में और सब कुछ बताया था कि उनकी डैद कब हुई और वो कब पैदा हुए थे इसकी स्टोरी आपको हिस्ट्री में मिल उनका 3D याट उसके उपर वो कुछ दिखा रहे हैं और इसमें बताया गया है कि उसके ले का नाम हल्दी घाटी क्यों रखा हुआ है और वहां पे न हम लोगों ने आते डाइम देखा था वहां पे जितने भी पहार थे न वो यलो गलर के थे मतलब हल्दी के गलर के थे इस ले उसका नाम हल्दी घाटी रखा गया है महराना प्रताप की तरफ आए माफी मांगी और अपना घोड़ा माहराना प्रताप को दिया चलो किल्ले से बाहर महराना प्रताप के और यह हम निकल गये हैं बाहर अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर देना जान को सब्सक्राइब कर देना मिल अपने नेक्स व्लाग में बाई प्रताप